नमस्कार दोस्तों मेरे नामे आशीश राठोर इंडियन रेल डाइनेमिक्स चैनल में आपका स्वागत है अगर आज आप मेरे चैनल पर नए आए हैं कॉंटेंट पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिया अगर दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है जिसका हम सभी को बेसबरी से इंतजार था आखिरकार इसकी तस्वीरे सामने आ चुकी है कल अश्नी वेश्णोव जी पहुचे बी एमल भारत अर्थ मुवर्स लिमिटेट की बैंगलियूरू फैसिलिटी में जहां पर मैंने आपको बत करेंगे इससे पहले आपको बता दूँ अभी हाल ही में नैश्नल क्रियेटर्स अवर्ड का इवेंट हुआ था वहां पर मैं भी इन्वाइट था मैं भी गया था तो जल्द ही उसका वी में व्लॉग डालने कोशिश करूंगा ज्यादा कुछ तो नहीं लेकिन हाँ जो भी म इन्वाइशन अभी तक मिल पाई है देखिए बैंगलियूरू में अभी हाल ही में जो वंदर स्लीपर ट्रेन की फोटो सामने आई हैं आप लोगों के सामने हैं सबसे पहले इसका निव डिजाइन जिहां दोस्तों यह एनिमेटिड डिजाइन जो है पहले जो दिखाया गय है क्योंकि मैं यही सोच रहा था अगर भी एमल और आईसीफ ने यह काम लिया है अपने उपर तो मुझे लगता है वह कंपीट करेंगे और टक कर देने की पूरी कोशिश करेंगे भी एचल्टी आरेसल और आर्वी एनलन टीमेस के जेवी जो हैं जो खुद भी काम कर रहे ह वंदे स्लीपर के वजन पर जिनको 200 ट्रेंज का पूरा ओडर है और 25 तकी उनका पहला प्रोटाइप आपाएगा यह एक्स्टीर की डिजाइन आपको कैसी लगी कॉमेंट सेक्षिन नों बताना देखिए मैं आपने अकॉर्डिंग बता हूँ तो यह बिल्कुली यूनिक इंडियन डिल्वीज में ऐसी कभी कोई डिजाइन की ट्रें कभी अना आई है यह यूरोपिन स्टेंडर को मैच करती है और मैं खुश हूँ कि इस तरीकी की डिजाइन के बारे में सोचा गया अब देखिए सबसे पहले आप लोग इस फोटो को देखिए यह आपका DTC कोच कोच होने वाला है ड्राइवर, ट्रेलर, कोच और इसको आप देख सकते हैं सामने से जो इसकी एरोडानिमिक्स है वो कैसी है देखिए अभी तो यह शेल है इसमें काफी सारा फरनीशिंग का काम होने के बाद ही हम समझ पाएंगे कि यह डिजाइन जो भी दिखाया गया है यह फाइनल डिजाइन है वैसे तो इसको अटेन कैसी किया जाएगा ठीक है तो अभी के लिए आप लोग यह डिजाइन देख सकते हैं और इसके बाद आप इस कोच का एक्स्टीर देख रहे हैं देखिए इस कोच की फिनीशिंग आपको पहली लजर में कैसी लगी होगी ए इन्होंने ऐसा काम आप कर दिया है फिनीशिंग में जो कि एक स्टैंडर्ड तैय कर देगा वंदे भारत ट्रेंज के मैनुफेक्टिरिंग में आगे चल करके भविश्य में अब इसमें देखिए अशनी वैसनोसर ने आगे बहुत सी चीज़ भी बताई है इसमें आप पहल होने हैं सेंट्र ओव ग्राइविटी जो है डिफ्रेंट होगी स्ट्रेंट की जैसे कि वावरे रेल्वे मंतरी ने बताया भी है क्योंकि लोग आप उपर वी बैठेंगे उपर बदेना चाहूंगा और आप देकसके कुछ रहे थे कि इसके आगा वीज़िआदा है तो जैस तो हाइट तो ज़्याद रखना ही पड़ेगी नहीं तो फिर प्राब्लम आएगी नीचे वाले पैसेंजर को भी तो ऐसे में इसकी हाइट पर मेरे को लग रहा है काम किया गया है तो यह कुछ इस तरीके से अभी फोटो सामने आई है अब मैं आपको बताता हूं कि अश्णी प्रविशन होगा लोग उपर वी बैठेंगे अपर बरत जैसे होती है तो उसके कोडिंग में चेंज किया गया स्ट्रेंथ आवरोल ज्यादा प्रवाइड की गई है एक चीज़ उन्होंने साफ कर दी जो कि मैं आपको बहुत पहले बता दी थी इस ट्रेन की इलेक्ट्रिक होगी वह पूरे तरह से को सकती है और फर्स्ट एक होगा इनकम पोडिशन में बदला भी हो सकता है फिलाल की तौर पर अभी यह वाली जंकारी निकल के आई है अर्श्विन रसनों सर्ण ने बताया कि इसके बहुत सारी फीचर जो है वह चेरकार वर्जन उससे ही मैच करें होंगे तो वह तो हम लोगों को बहुत सारी फीचर पता लगी गया है अब इतनी जन्नी कर चुके हैं नई वंदे भारत एक्सप्रेस के अंदर उन्होंना पता है कि वाइब्रिशन काफी कम होंगे साउंड प्रूफिंग जो रूफ में की गई है वह बहुत जाद अच्छी क्योंकि एक तो लॉंग जर्नी के लिए बनाई जा रही है तो कमफर्ट तो इसमें चाहिए ही चाहिए साथ में मेरे को इसमें कोच में जो विंडोस साइज सेम लग रहा है चेर कार वंदे भारत के अकॉर्डिंग और जो डॉर का साइज है वो भी बिल्कुल सेमी लग तो सबसे बड़ी बात यह है कि मार्च में इसको लाने की बात की जा रही थी शांतुनु रोय जी जो की बीएमल की सीमडी है उनका तो यह बहुत पहले कहना था कि हम तो मार्च से पहले भी तियार कर सकते हैं इसको लेकिन दोस्तों एक थोड़ा सा धक्का तो इस चीज में लो को या फिर एनाई को कुछ इंटरिव्यू में मैंने सुना असुनी वैसनोसन ने बोला ये भी है कि कुछ हपतों में इसकी फर्णेशन का काम कंप्लीट हो जाएगा और यह ट्रेन डॉल आउट होना सुरू हो जाएगी तो अभी मुझे लगता है कि रेल्वे खुद भी अभी बहुत कुछ हो सकता है आने वाले छे मैने के अंदर ही होगा जो जो होगा इलेक्शन भी है लेक्शन के बाद लॉंच हो सकती है तो अब इस पर नजर बनाए रखेंगे किस तरीके से काम चलेगा चैनल के साथ जुड़े रहिएगा साथ में अमरित भारत ट्रेनों को जो है वो सीधा रेलवे ने बताई भी थी तो पचास अमरित भारत तो आनी है भविश्य में तो जो भी लोग सोच रहें कि अमरित भारत का क्या हो रहा है दोस्तों तो उस पर बहुत तेरी से काम शुरू हो ही गया है हमारी प्रोडक्शन यूनिट्स में जो बनाती है लोक आपको क्या करना है सब्सक्राइब करके रखना है चैनल को और बैल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए मेरे वीडियो की आप लोग बताएगा आपको कैसा लगा इसका एकस्टीर और इंटीर का डिजाइन बोडी शेल का ओवरोल आज के लिए इतना ही वंदे मातरम भारत मातकी जै खतम हो जाएंगे बिल्कुल जर्क्स नहीं रहेंगे और बिल्कुल भी वाइबरेशन या नॉइज नहीं रहेगी ट्रेंड के अंदर तदर कब तक आजएगी बहुत जल्दी आने वाले कुछ ही हफतों में मैनेफेक्ट्रिंग कंप्रीट होगी और रोल आउट होने लगे जित रहें रहेंगे को जाएबरे अचिता बहुत करेद हुए जागचे कंप्रीट!".